हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सुरेखा नेटिंग, फ्रेंड्स आज ये दो कलर वाला पैटर्न लेकर आई हूँ, बच्चों के स्वेटर में तो ये खूब सरत लगता ही है, आप इसको जैंस पूर स्वेटर में भी बना सकते हैं, और किसी भी स्वेटर में आप इसको बना सक ये थोड़ा चोटा ही अच्छा लगा, तो मैंने इसको दस फंदो में बनाया है, और दस फंदो के मल्टिपल में हमें दो फंदे आड़ करने हैं, दोस्तों, तो कि एस स्टिच रखने हैं, मुझे एक इधर एक इधर, आप ना भी रखना चाहें, तो दस के मल्टिपल में आप फंदे लेना इसमें, और ये वाला हमारा पैटर्न जो है, ये कितना पैटर्न, आठ सलाई पर कम्पीट होता है, ये, और यही आठ सलाई हमें फिर रिपीट करनी होती है, तो ये यहां से लेकर, यहां तक कम्पीट हो जाता है, तो सोला सलाई पर ये कम्पीट होगा, आठ आठ सलाई हमें दो बार रिपिट करनी होती है हम इसको यहीं पर बना कर देखते हैं यह ऐसी साई से शूरू होगा दोस्तो एक फंदा मैंने हैस टीच रख रहे हैं यह हमारा रहा कल बेस कलर है इस वाल आ कलर को हमें यहां पर रहा है यह है सऺनटी है इस बनोंगी इस फेरसे फिर 2 फंदे चिलिप करेंगे यह फिर 12 वाले मैं में दो फंदे साथ 15 और मिए दोस्तों यह एस्टीज को छोड़कर दस गिनने में एक दो तीन चार आठ हुए फिर दस दो फंदे हम स्लिप करेंगे यह हमारे दस हो गए उसके बाद फिर हमें क्या करना है दस फंदे उल्टे बुनने हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस यह दस हुए उसके बाद फिर वही रिपिट करना है यह दो फंदे स्लिप करेंगे दो फंदे बुनेंगे दो स्लिप करेंगे दो बुनेंगे और दो स्लिप करेंगे यह तीन बार इसमें स्लिप होता है यह दस फंदे हो जाते हैं हमारे ऐसे करके और उसक बुनेंगे दोस्तों यह मैंने 42 फंदे लिए हैं दर दर स्केज में मुल्टीपल चल रहा है यह लाश्ट के सारे फंदे हैं उल्टे बुन देंगे यह 11 फंदे हैं लाश्ट में क्योंकि एक फंदा मैंने एस्टिच रखका है यह देखिएगा अब हम दूसरी चलाई पर हैं सिधी साइड सिधी साइड में हम क्या करेंगे यह वाले फंदे उल्टे बुनेंगे यह वाली लाइन बनानी है हमें देखिएगा यह इधर से भी उल्टी आएगी यह एस्टिच है और यह दस फंदे हम बुनेंगे दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो और यह दस यह हमने दस फंदे बुने उल्टे धागा उदर करेंगे यह स्टिप करेंगे और यह दो फंदे बुनेंगे फिर यह स्टिप करेंगे दो फंदे बुनेंगे फिर यह स्टिप करेंगे फिर दो फंदे बुनेंगे नए फिर हम अगले दस फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, और ये, दस, फिर भी रिपीट करेंगे, दागा उदर करके ये स्लिप करेंगे, दो फंदे बुनेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, दो फंदे बुनेंगे, ये देखेगा, ये दो फंदे स्लिप करेंगे, ये एस दिज दिया है मैंने, इसको हम बुनेंगे, ये दो से लाए हमारी कम बन चुकी है देखिएगा एक यह बनानी है एक रैड कलर से बनानी है फिर हमें एक यह बनानी है ऐसे करके हमें लाइने बनानी है तीन एक पैटर में अब हम क्या करेंगे तीसरी सलाई में यह पूरी तीसरी सलाई उल्टी बनेंगे रैड कलर से देखिएगा फ्रेंस पूरी स सलाई उल्टी आएगी यह वाले फंदे भी और वह वाले भी पूरी सलाई हमें उल्टी बनानी है कि दीखेगा फ्रेंड्स यह सलाई हमने बनाई है अब हम यह सीधी साइड से सलाई बुनेंगे दीखेगा यह हम यह वाले लाइन के उपर दस फंदे उल्टे बुनेंगे इस वरी लाइन के उपर यह वाले दस फंदे उल्टे बुनेंगे यह चोथी से लाई है हमारी यह दस फंदे उल्टे बुनेंगे कि दस फंद युल्टे और ये वाले दस फंद सीधे कि भस यह इसमें इस वाली सलाई में चोठी सलाई में राड कलर वाली जब सलाई कर आदे हैं तो दस फंद युल्टे 10 फंद सीधे ये जो हम ये ये वाली सलाय बना रहे हैं ये शीधे शीधे की है जो हमारी ये कंप्रिट हुए दोस्तों टिसाइड से मसफ़ाइब बनाएगे इस वाले कलर से हमें दो सलाई के बनारी होती है फिर हम फर्स अलाई की तरह यह वाली बनाएगे विल्कुल वही जैसे हमने वेसे ही हम इस सलाइक को बुनेगे, 1st फंद हम ने 12 सलिप किये, फिर दो फंदे 1 फंद इंट 2 फंदसलिप करेंगे, पीछे हो गए, 2 फंदे बुनेगे, 8 होह गए ,then 10 हो गए और फिर एत्स फंदे, तसरत रखले, 17 एक होंब भी करेंगे 1 2 3 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, उसके बाद फिर हमें वही करना है, दो फंदे स्लिप करेंगे, दो बुनेंगे, दो स्लिप करेंगे, दो बुनेंगे, ऐसे ये 10 फंदे आएंगे, फिर 10 फंदे मुल्टे बुनेंगे, ये सलाई में कम्लीट कर लेती हूं, ये पांच भी सलाई मैंने ये घर से हम 6 रो बुन रहे हैं, ये हमारी देखिएगा, एक लाइन हमने ये बनाई, एक लाइन हम इसकी और बना रहे हैं, ये तीन लाइन होती हैं पैटर्न में, अब हम ये 10 फंदे उल्टे बुनेंगे, बिल्कुल जैसे हमने दूसरी सलाई बुनी थी, वैसे ये हमारी 6 स्थमिय वाएगी, ये दस फंदें घर सभी करेंगे, ये फंदें यs लीप करेंगे, ये सलेगी, और ये सल्फेंगे, दागा पीछी, और ये सलेगे, और ये सब्स safest करेंगे, और ये सहरोर से गाएन, इसयों डापफुल, भी णहसाले से जिए लाऌ भी दागंगे, य ये फंदे उल्टे बुनेंगे ऐसे कम्प्रिट होगी ये सलाई दोस्तों ये देखेगा फ्रेंड्स ये हमारी छे सलाई कम्प्रिट हुई अब हमें क्या करना है ये सातवी सलाई हम बना रहे हैं रैड कलर से पूरी सलाई सीधी बनाएंगे जब हम फूरी सलाई हमारी सीधी बना रहे हैं यह देखेगा फ्रेंड्स ये हमारी आठभी शवाई है, ये हमने तीन लाइन बना दी है, ये आठभी सलाई इस पूरी सीधी बनी जाएगी, इसमें भी हमें कुछ नहीँ करना, पूरी सीधी बनी जाएगी, रेड गलर से, ये मैं बना रही हूँ, उसके बाद पिर यही आठभी एपीट होनी है, बस जगेट चे इधर ये two lины बनी हैं तो अब हमें क्या करना है इधर ये राइन बनाएंगे हम यहां पर यह वाली बनाएंगे बिस यहां चेय हो जानी है यह 8 सलाई फिर रिपीट होनी है मैं पहली सलाई आपको बना कर दिखाती हूं यह देखिएगा यह है अब यह जो दस दस सलाई है हमारी यह दस सलाई अब पूरी उल्टी आएंगी येलो कलर से फर्स्ट फंदा है हमारा इसे हम काउंट नहीं करते इसके अलावा दस फंदे हमें उल्टे पुनने हैं दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो और यह दस यह दिखेगा फ्रेंड्स यह हमारे पुरी हुए उसकी बाद हमें क्या करना है इन वालो पर यह प्रेले हमने यह पट्टिया बनाए थी अब इन पर यह डबी बनेगी जो दो फंदे हमें फर्स्ट में स्लिप करने हैं दो फंदे बुनने हैं फिर दो फंदे उल्टे बुनेंगे तीन चार पाँच छे साथ आठ नो और ये दस ये दस हुए उसके बाद फिर हमें क्या करना है ये देखेगा इधर हमारी ये पट्टिया थी फिर इनके उपर हमें वो डबी बनानी है दो फंदे स्लिप करेंगे दो फंदे बुनेंगे दो फंदे स्लिप करेंगे दो फंदे बुनेंगे फिर दो फंदे स्लिप करेंगे और ये एधरी से हमारा लाश्ट में इसको हम बुनेंगे ये देखेगा फ्रेंड्स ये देखेगा अब हमारी जगह चेंज हो गई है यहां पर यह बनेगा और यहां पर यह बनेगा ऐसे करके हमें यह 8 सलाई complete करनी है मैंने एक सलाई बना दी है 7 सलाई और complete करनी है तो ऐसे यह बहुत simple है यह design और अच्छा लगता है आप इसको किसी भी sweater में बना लीजेगा आपको हमारी यह बुनाई है और हमारा यह वीडियो पसंद आई होगी तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और वीडियो को लाइक शेर जरूर करें मिलते हैं अगली वीडियो के साथ थैंक्स पर वाचिंग